क्वेस्टन नमर एक मानव अधिकार तिवस कमने जाता है ओप्षन एक दिसम्बर ओप्षन भी दस दिसम्बर ओप्षन सी आठ मार्च ओप्षन डी बारह अप्रेल इसका राइट एंसो ओप्षन भी दस दिसम्बर को क्वेस्टन नमर टू किस देश का राष्टी ये ध्वज चतरभुजाकार में नहीं है ओप्षन एज जापान ओप्षन वी दुत्तर कोरिया ओप्षन सी नेपाल ओप्षन डी बुट्टन इसका राइट एंस ओप्षन सी नेपाल क्वेस्टन नमर टूरी का देश किस देश को कहा जाता है ओप्षन एज जापान ओप्षन बी उत्तर कोरिया ओप्षन सी नौर्वेय ओप्षन डी कनाड़ इसका राइट एंस ओप्षन एज जापान को क्वेस्टन नमर फोर इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक के दलेख हक हैं ओप्षन एबुल कलामा जाद ओप्षन वी सल्मान रुस्दी ओप्षन सी राजंदर परसाद ओप्षन डी महत्मा गांदी इसका राइट एंस ओप्षन एबुल कलामा जाद क्वेस्टन नमर फाइव सोतंत भारत के पर्थम राष्ट पती कौन थे ओप्षन एबुल कलामा जाद ओप्षन वी जवाहरलाल नहरू उप्षन सी राजंदर परसाद ओप्षन डी महत्मा गांदी इसका राइट एंस ओप्षन सी राजंद परसाद Q6. करो या मरो का नारा किस ने दिया? Option A. भगत सिंग Option B. जबाहरलाल नहरू Option C. सुवाच अंद्र बोस Option D. महात्मा गांदी Q7. सरवाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? Option A. सुख्र Option B. मंगल Option C. ड्रस्पति Option D. सनी इसका राइट अंचर Option A. सुख्र Q8. दिलिफ ट्रोफी की स्खेल से संबंधी था है? Option A. होकी Option B. फोटबोल Option C. किर्केट Option D. टैनिस इसका राइट अंचर अप्शन C. किर्केट Q9. बेस्बोल खेल की एक टीम है? कितने खिलाड़ी होते हैं? Option A. 11 Option B. 9 Option C. 6 Option D. 5 इसका राइट अंचर अप्शन B. 9 खिलाड़ी Q9. इसका रायेट अंचर अप्शन B. 10 झाल झाल